Hello learners, welcome to channel. तो अगर आप भी स्कूल्स में टीचर्स बनना चाहते हैं, यानी कि क्लास वन से लेकर क्लास एट तक पढ़ाना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको जो है कोई ना कोई एजुकेशन डिग्री लेने के बाद आपको ctet या फिर अपने स्टेट लेवल का जो टेट एग्जामिनेशन होता है, जैसे कि यूपी के हैं तो यूपी टेट का एग्जामिनेशन आपको क्वालिफाई करना पड़ता है। तो सेंट्रल लेवल के लिए ctet कंडक्ट कराया जाता है, सेंट्रल टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट। उसके लिए जनवरी टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर का फॉर्म जो है वो जारी कर दिया गया है। तो अगर आप क्लास वन से फिफ्थ के लिए टीचिंग करना चाहते हैं तो Paper 1 में अपीयर होना पड़ेगा, और वहीं पर क्लास सिक्स से एट तक के लिए टीचिंग करना चाहते हैं तो आपको Paper 2 में अपीयर होना पड़ेगा। और अगर आप दोनों के लिए एलिजिबल हैं तो दोनों के लिए आप जो है अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम सभी डिटेल्स यहाँ पर देखेंगे। तो जो ctet January 2024 के लिए इंपॉर्टेंट डेट्स है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो ऑनलाइन एप्लीकेशन है वो थर्ड नवंबर से ट्वेंटी थर्ड नवंबर 2023 तक जो है आप फिल कर सकते हैं। यानी कि तीन नवंबर से तेईस नवंबर 2023 को रात को ग्यारह बजकर उनसठ मिनट तक रजिस्ट्रेशन और ऑनलाइन application form जो है आप अपना फिलअप कर सकते हैं। और आपको पेमेंट भी तेईस नवंबर 2023 तक ही करने का मौका मिलेगा, यानी कि एक्स्ट्रा एक या दो दिन नहीं मिलेगा। तेईस नवंबर तक ही आपको रजिस्ट्रेशन करके पेमेंट भी कर लेना है। और जो एग्जामिनेशन होगा Paper 1 और Paper 2 दोनों पेपर का एग्जामिनेशन 21 जनवरी 2024 को ट्वेंटी फर्स्ट जनवरी 2024 को कंडक्ट कराया जाएगा। अलग अलग शिफ्ट में, Paper 1 अलग शिफ्ट में होगा, Paper 2 अलग शिफ्ट में होगा। तो नीचे डिटेल्स दी गई है कि कौन से शिफ्ट में कौन सा पेपर कंडक्ट कराया जाएगा। तो ये जो है CTET examination central teacher eligibility test twenty first January 2024 को कंडक्ट कराया जाएगा। दो शिफ्ट में, Paper 1 और Paper 2 अलग अलग शिफ्ट में कंडक्ट कराया जाएगा। बात कर लें एप्लीकेशन फीस की, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अगर आप जनरल या फिर ओबीसी एनसीएल कैटेगरी से आते हैं और केवल एक पेपर के लिए, चाहे Paper 1 चाहे Paper 2 के लिए अगर आप फिलअप करेंगे तो वन थाउजेंड रुपीज़ पे करना पड़ेगा। वहीं पर अगर आप दोनों ही पेपर, Paper 1 और Paper 2 दोनों के लिए अप्लाई करते हैं तो ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़ आपको वहां पर पे करना होगा। वहीं पर अगर आप S C S T differently abled person हैं तो उस केस में अगर कोई एक पेपर, चाहे Paper 1 या Paper 2 भरते हैं तो पाँच सौ रुपये देना पड़ेगा। और वहीं पर अगर दोनों ही पेपर के लिए अपीयर होते हैं, यानी कि Paper 1 और Paper 2 दोनों के लिए अपीयर होते हैं तो सिक्स हंड्रेड रुपीज़ वहां पर आपको देना होगा। तो ये जो है आपको एप्लीकेशन फीस हो गई। और यहाँ पर जीएसटी वगैरह जो भी होगा वो अलग से एप्लीकेबल होगा, चार्ज होगा, यानी कि जो बैंक चार्ज होता है, जीएसटी एप्लीकेबल होता है, वो अलग चार्जेबल होगा। तो जनरल ओबीसी एक हज़ार एक पेपर के लिए, बारह सौ दोनों पेपर के लिए, SC ST differently abled person के लिए पाँच सौ एक पेपर के लिए और छह सौ दोनों पेपर के लिए यहाँ पर आपको जो है पे करना पड़ेगा। शेड्यूल ऑफ एग्जामिनेशन आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो 21 जनवरी 2024 को Paper 2 जो है वो मॉर्निंग शिफ्ट में 9:30 से 12 के बीच में कंडक्ट कराया जाएगा। और वहीं पर जो Paper 1 है वो सेकंड शिफ्ट में यानी कि 2 से 4:30 के बीच में कंडक्ट कराया जाएगा। तो दोनों ही पेपर, चाहे Paper 1 हो चाहे Paper 2 हो, दोनों ही पेपर ढाई घंटे के होंगे, टू आवर थर्टी मिनट्स का होगा। दोनों ही पेपर आप अपीयर करेंगे तो 9:30 से 12:30 में आप 12 तक आपको Paper 2 देना होगा, 2 से 4:30 के बीच में Paper 1 आपको वहां पर अपीयर होना पड़ेगा।
जो mode of submission of application है वो आपको C T E T dot N I C dot in पर जाना है, वहीं पर जो है आपको application form आप जाकर अपना फिलअप कर पाएंगे। एलिजिबिलिटी के लिए आपको जो N C T dot G O V dot in की वेबसाइट है वहां पर आप जाकर डिटेल चेक कर सकते हैं, या फिर वीडियो अपलोड कर दिया जाएगा और पुराने वीडियो अपलोड होंगे वहां पर आप देख सकते हैं। इस बार 2024 में ये पॉसिबल होगा कि जो बीएड वाले हैं Paper 1 देने के लिए एलिजिबल नहीं किया जाएगा, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने इसी बार जो है बीएड वालों को Paper 1 से अलग कर दिया, बाहर कर दिया है। तो ये एलिजिबिलिटी वहां पर चेंज हो सकती है कि बीएड वाले अब Paper 1 नहीं भरेंगे क्योंकि वो अब एलिजिबल नहीं होंगे। Structure and content of CTET की बात करें तो Paper 1 के लिए सबसे पहले बात करें तो Paper 1 क्लास 1 से 5 के लिए होता है और Paper 2 क्लास 6 से 8 के लिए होता है। तो यहाँ पर आप Paper 1 के लिए देख सकते हैं। तो यहाँ पर चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागोजी से 30 एमसीक्यू के होंगे, 30 मार्क्स के, यानी कि एक एमसीक्यू एक मार्क्स का होगा। यहाँ पर आपको दो लैंग्वेज सेलेक्ट करने पड़ेंगे, लैंग्वेज 1 और लैंग्वेज 2। वो आप अपनी मर्जी से हिंदी, इंग्लिश या फिर कोई और लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकते हैं। तो लैंग्वेज 1 जो भी आप सेलेक्ट करेंगे वहां से 30 एमसीक्यू होंगे 30 मार्क्स के। लैंग्वेज 2 से जो भी आप लैंग्वेज सेलेक्ट करेंगे वहां पे 30 एमसीक्यू होंगे 30 मार्क्स के। मैथमेटिक्स होगा 30 एमसीक्यू 30 मार्क्स के और एनवायरमेंटल स्टडीज से 30 एमसीक्यू होंगे 30 मार्क्स के। टोटल 150 एमसीक्यू होंगे और 150 मार्क्स के वहां पर जो है Paper 1 कंडक्ट कराया जाएगा। क्लियर। और वहीं पे हम अगर बात कर लें लैंग्वेजेस की तो आप यहाँ पे लैंग्वेजेस देख सकते हैं, उनके डिफरेंट कोड सकते हैं। तो आपको इनमें से कोई दो लैंग्वेज चूज करना होगा, जैसे कि आप इंग्लिश और हिंदी चूज करते हैं तो इंग्लिश का 01 है और हिंदी का 02 है। तो इसी तरीके से Paper 2 का आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर भी जो है 5 सेक्शन होंगे। पहला section child development and pedagogy होगा जहां पर 30 एमसीक्यू होंगे 30 मार्क्स के। लैंग्वेज 1 और लैंग्वेज 2 यहाँ पे भी आपको सेट करना होगा, दोनों ही लैंग्वेज से 30-30 एमसीक्यू होंगे 30-30 मार्क्स के। Then fourth paper mathematics and science है जो कि 60 एमसीक्यू पूछे जाएंगे 60 मार्क्स के लिए। ये उनके लिए होगा जो साइंस साइड से भर रहे हैं। वहीं पर जो आर्ट्स या फिर कॉमर्स साइड के होंगे उनके लिए सोशल स्टडीज या सोशल साइंस सब्जेक्ट से उनको भरना होगा और वहां पर भी 60 एमसीक्यू होंगे 60 मार्क्स के। क्लियर। तो यहाँ पर अगर आप साइंस स्ट्रीम से हैं तो child development and pedagogy, language 1, language 2 और मैथमेटिक्स एंड साइंस लेना है। वहीं पर अगर आप आर्ट या फिर कॉमर्स से हैं तो आप child development and pedagogy, language 1, language 2 और सोशल स्टडीज या सोशल साइंस वाला पेपर लेना होगा। वहां पर आपको फोर्थ वाला ऑप्शन नहीं लेना, यानी कि आप चाहे फोर्थ लें चाहे फिफ्थ लें, बाकी 1 2 3 वाला नंबर जो है वो सबके लिए सेम होगा। फोर्थ और फिफ्थ में जो है आपको चॉइस मिलेगी, वहां पर आपको जो अपने स्ट्रीम के अकॉर्डिंग साइंस या कॉमर्स के अकॉर्डिंग आपको चूज करना होगा। और लैंग्वेज 1 और लैंग्वेज 2 के लिए आप यहाँ पर पेपर कोड देख सकते हैं, इसमें से कोई सा भी दो लैंग्वेज आपको सिलेक्ट कर लेना है, वहां से आपको 30-30 एमसीक्यूज पूछे जाएंगे। वैलिडिटी की बात करें तो CTET का जो सर्टिफिकेट है वो लाइफ टाइम के लिए वैलिड होगा। The validity period of CTET qualifying certificate for appointment will be for life time for all categories. तो सभी कैटेगरीज के लोग अगर आप क्वालिफाई कर लेते हो तो ये फिर लाइफ टाइम के लिए वैलिडिटी होगा, आपको बार बार जो है एग्जामिनेशन देने की जरूरत नहीं है। आप चाहे तो अपना स्कोर अच्छा करने के लिए दोबारा एग्जामिनेशन दे सकते हैं, लेकिन आपको देने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ये लाइफ टाइम के लिए वैलिड होगा। फीस की बात हमने कर ली कि जनरल ओबीसी 1001 पेपर के लिए, 1200 दोनों पेपर के लिए, S C S T differently abled person के लिए 501 पेपर और 600 दोनों पेपर के लिए। क्वालिफाइंग की बात कर लें तो as per NCTE notification dated 11 February 2011, a person who score 60% और more in the TET exam will be considered as TET pass. यानी कि कोई भी पर्सन जो 60% से ज्यादा मार्क्स लेकर आता है तो वही जो है CTET क्वालिफाई माना जाएगा। हालांकि स्कूल मैनेजमेंट, Consider giving concession to person belonging to SC, ST, OBC, differently abled person etcetera in accordance with their extant reservation policy. तो जो स्कूल मैनेजमेंट है, चाहे वो गवर्नमेंट है, लोकल बॉडीज है, गवर्नमेंट एडेड अनएडेड है, वो अपने लेवल से SC, ST, OBC, differently abled person को रिलैक्सेशन दे सकती हैं एज पर रिजर्वेशन पॉलिसी। लेकिन मिनिमम आपको 60% मार्क्स लाना होगा अगर आप जनरल कैटेगरी से आते हैं तो उस केस में तो ही आप CTET क्वालिफाई माने जाएंगे। तो ये जो है इंपॉर्टेंट डिटेल्स थी। एलिजिबिलिटी के लिए जल्द ही हम नया वीडियो अपलोड करेंगे। तो फॉर्म जो है वो थर्ड नवंबर से ट्वेंटी थर्ड नवंबर 2023 तक आप जो है फिलअप कर सकते हैं CTET के लिए, दोनों पेपर के लिए, चाहे Paper 1 अप्लाई कर रहे हो, चाहे Paper 2 अप्लाई कर रहे हो, चाहे दोनों ही पेपर अप्लाई कर रहे हो। और फीस एक हज़ार रुपये जनरल ओबीसी के लिए, एस सी एस टी के लिए, डिफरेंटली एबल्ड के लिए पाँच सौ रुपये यहाँ पर आपको देना पड़ेगा। और दोनों पेपर के लिए अप्लाई करते हैं तो बारह सौ, छः सौ हो जाएगा। Wish you all the best, keep watching.